मलेशिया एरलाइन्स भारतिय नागरिकों के लिए यात्रा सुविधा के एक नए युग का स्वागत करती है, जिसमें मलेशिया सरकार द्वारा हाल ही में घोशित भारतिय नागरिक यात्रियों के लिए 30 दिवसिय वीजा मुक्त प्रवेश की शुरुआत की गई है. इस महत्वपूर्ण विकास के अनुरूप एरलाइन 15 जनवरी 2024 से अमरित्सर, ATQ, कौालालमपुर, केविल, मार्क पर उडान आवरित्ती को दोगुना करके कनेक्टिविटी बढ़ा रही है. इसके अतिरिक्त एरलाइन ने अहम्दाबाद, AMD से सीधी सेवाएं शुरू की है. कौालालमपुर, केविल, 1 दिसंबर 2023 से प्रभावी मलेशिया एरलाइन्स इस अवसर को चेहनित करने और यात्रा को प्रोथसाहित करने के लिए एक विशेश इयरेंड से शुरू कर रही है, जो अपने नेटवर्क पर 9,889 रुपए से शुरू होने वाले आकर्शक किराय की पेशकश कर रही है. मुख्य विचार अमृत्सर कुआलालंपूर मार्क पर कनेक्टिविटी में वृद्धी, मजबूत मांग और मजबूत लोड फैक्टर प्रदर्शन के जवाब में, मलेशिया एरलाइन्स 15 जनवरी 2024 से अमृत्सर कुआलालंपूर मार्क पर अपनी वर्तमान आवृत्ती को दोगुना कर रही है, एरलाइन अब सापताहिक रूप से चार बार संचालित होगी, एहमदाबाद कुआलालंपूर रूट की शुरुवात 1 दिसंबर 2023 से प्रभावी, एरलाइन 1 दिसंबर 2023 से चार सापताहिक उडानों के साथ एहमदाबाद कुआलालंपूर के बीच सीधी सेवाएं भी गंतवियों के लिए सापताहिक उडानों की संख्या बढ़ा कर पैसट करना, एक्स्क्लूसिव इरेंड सेल, येस, किराया 9889 रुपे से शुरू, इन रोमांचक विकासों के साथ, मलेशिया एरलाइन्स अपनी एक्स्क्लूसिव इरेंड सेल शुरू कर रही है, जो भारतिय यात्रियों को आकरशक किराये पर विविद गंतवियों का पता लगाने के लिए आमंत्रित करती है, किराया आकरशक 9889 रुपे से शुरू होता है, जो कौलालंपुर, सिंगापुर, बाली, सिड्नी, थाइलेंड, हांग-कांग, वियतनाम, जापान, कोरिया, इंडोनेशिय आस्ट्रेलिया और न्यूजिलेंड में फैले मलेशिया एरलाइन्स के व्यापक नेटवर्क को कवर करता है, सितंबर 2024 तक की यात्रा के लिए एक्स्क्लूसिव इयरेंड सेल की बुकिंग अब 11 दिसंबर 2023 तक शुरू हो रही है